हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Burden और Spacing के ऊपर, जो कि दोस्तों एक काफी इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है जो कि Blasting को अफेक्ट करता है। आज की इस वीडियो में हम Burden और Spacing के ऊपर बात करेंगे और हम समझेंगे कि Burden और Spacing होता क्या है। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आगे सारी वीडियो में इनका यूज आएगा, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं Burden की। Burden जिसको हम बी से डिनोट करते हैं। तो दोस्तों किसी भी फ्री फेस से जो ब्लास्ट होल का मिनिमम डिस्टेंस होता है उसको दोस्तों हम Burden बोलते हैं। ठीक है, फिर से समझते हैं कि दोस्तों अगर ये हमारा फ्री फेस है, समझिए डायग्राम में, अगर ये हमारा फ्री फेस है, ठीक है, तो यहां से जो मिनिमम डिस्टेंस होगा ब्लास्ट होल का उसको दोस्तों हम Burden बोलेंगे। फ्री फेस से, ये फ्री फेस है, यहां से दोस्तों जो ब्लास्ट होल का मिनिमम डिस्टेंस होगा उसको दोस्तों हम Burden बोलेंगे। ठीक है, और दोस्तों इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसको भी हम Burden बोलेंगे। ठीक है, तो आपके, अ, यहाँ एक डाउट आना चाहिए कि इन, इसको हम Burden क्यों बोलेंगे, क्योंकि दोस्तों जब अगर हम डिले डिटोनेशन के द्वारा अगर ये फर्स्ट रो को हम ब्लास्ट कर देंगे, फर्स्ट रो को अगर हम ब्लास्ट कर देंगे तो उसके बाद दोस्तों यहाँ एक न्यू फ्री फेस, फ्री फेस बन जाएगा। ठीक है, यहाँ एक न्यू फ्री फेस बन जाएगा। तो दोस्तों ये और उसके लिए दोस्तों ये डिस्टेंस जो हो जाएगा वो हो जाएगा Burden. ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों हम बात करते हैं Spacing के बारे में। तो Spacing जिसको दोस्तों हम एस से डिनोट करते हैं, ठीक है, तो दोस्तों Spacing किसी भी सेम रो या सेम लाइन के बीच के जो दो होल्स होते हैं, दो एडजेसेंट होल होते हैं, ठीक है, उनके बीच के जो डिस्टेंस होता है दोस्तों उसको हम Spacing बोलते हैं। ठीक है, किसी भी सेम रो के दो एडजेसेंट होल के बीच के डिस्टेंस को दोस्तों हम Spacing बोलेंगे। ठीक है, ये हमारा Spacing हो जाएगा, ये भी हमारा Spacing हो जाएगा, ये तो खैर दोस्तों हमारा Burden हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा Spacing हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। अब हम बात करते हैं दोस्तों जो Fragmented Rock Volume होगा उसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, यानी Blasting के बाद जो हमारा Rock Volume होगा उसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो दोस्तों ये उसका फॉर्मूला होता है Burden इंटू Spacing इंटू जो बेंच हाइट होगा। ठीक है, इन तीनों को प्रोडक्ट का जो, अ, वैल्यू आएगा दोस्तों वो हमारा Fragmented Rock Volume होगा। ये काफी इंपॉर्टेंट दोस्तों, आप इसे याद रख लीजिए, जब मैं पाउडर फैक्टर के ऊपर न्यूमेरिकल बताऊंगा आपको तब मैं इसे यूज करूंगा। ठीक है, अब हम देखते हैं दोस्तों एक और चीज कि अगर हमारा Blasting पैटर्न इस टाइप का होगा तो दोस्तों इस केस में ये हमारा जो डिस्टेंस हो जाएगा ये हमारा Spacing हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा Spacing हो जाएगा दोस्तों, और ये हमारा दो रो के बीच का जो डिस्टेंस हो जाएगा दोस्तों ये हमारा हो जाएगा Burden. ठीक है, तो इस केस में ये हमारा Burden हो जाएगा दोस्तों, ये हमारा Burden हो जाएगा, ये हमारा Burden, और दो कंसेक्यूटिव होल के बीच का जो डिस्टेंस हो जाएगा दोस्तों ये हमारा Spacing हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा Spacing हो जाएगा।
और ये हमारा Burden हो जाएगा। सो, दोस्तों ये था आज का वीडियो Burden और Spacing के ऊपर। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आगे भी ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूंगा। Till then thank you.